स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से हमारे YouTube channel में। दोस्तों, YouTube अपने प्लेटफॉर्म पर एक बहुत ही तगड़ा बदलाव करने वाला है, जिसकी वजह से बहुत से YouTube creators का channel बर्बाद हो सकता है, उनका channel डिलीट किया जा सकता है। और ये जो बदलाव है ये अभी लागू नहीं होगा, ये होगा नेक्स्ट मंथ से, यानी कि 21 अगस्त 2023 से ये अपडेट YouTube पर लागू कर दिया जाएगा। यहाँ पर वैसे तो ये चीज़ पहले भी इलीगल थी, एक तरह से लीगल नहीं थी, लेकिन अभी इसमें ऑफिशियली यहाँ पे चेंजेस किए जा रहे हैं। ऑफिशियली आप मान सकते हो यहाँ पे यूट्यूब इस चीज़ को एक कम्युनिटी गाइडलाइन बनाने वाला है कि अगर आप इस चीज़ को फॉलो नहीं करोगे, अगर आप ऐसी गलती करोगे तो आपका channel डिलीट कर दिया जाएगा। और ये जो गलती है ये बहुत से क्रिएटर्स कर रहे हैं यूट्यूब पर, जिसकी वजह से उनका channel अब खतरे में है। तो इससे बचने का तरीका क्या है और ये क्या बदलाव है जो यूट्यूब करने वाला है, वो मैं आपको आज की इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो इस वीडियो को आखिर तक ज़रूर देखिएगा ताकि आपको सारी जानकारी मिल सके। और इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और हमारे यूट्यूब channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा वीडियो शुरू करने से पहले। तो चलिए शुरू करते हैं आज की इस वीडियो को। दोस्तों, अक्सर हम कई बड़े-बड़े ऐसे यूट्यूब चैनल्स होते हैं या फिर जो बड़े-बड़े क्रिएटर्स होते हैं उनको काफ़ी ज़्यादा फॉलो करते हैं, और कुछ लोग फॉलो फॉलो के दौरान क्या करते हैं कि उनकी जो कंटेंट है उसे डाउनलोड करके अपने channel पर अपलोड कर देते हैं और उन्हीं के जैसा अपने channel का नाम रख लेते हैं। यहाँ पे ये चीज़ पहले भी इलीगल थी, पहले भी सही नहीं थी भाई। आप किसी creator की अगर वीडियोस डाउनलोड करके उसकी अपलोड करोगे वीडियो, तो यहाँ पे ये चीज़ इलीगल होती है। यहाँ पे बिल्कुल भी यूट्यूब इस चीज़ पे साथ आपका नहीं देगा कि भाई आप ऐसा कर रहे हो तो आपका channel सुरक्षित रहेगा। तो ये चीज़ पहले भी गलत थी, लेकिन अब यहाँ पे यूट्यूब ऑफिशियली इसमें चेंजेस करने वाला है और ऑफिशियली यहाँ पे एक रूल बनाने वाला है कि अगर आप ऐसी गलती करोगे तो आपका channel डिलीट कर दिया जाएगा। ये अपडेट नेक्स्ट मंथ से लागू कर दिया जाएगा। नेक्स्ट मंथ से जिनका भी ऐसा channel है उन सभी के channel पे ये खतरा बना रहेगा कि उनका channel कभी भी डिलीट किया जा सकता है। जैसे कि अभी आप स्क्रीन पे देख रहे हैं, यहाँ पे यूट्यूब ने ऑफिशियली यहाँ पे घोषणा की है और ऑफिशियली हमको बताया है कि ये अपडेट कब से लागू किया जाएगा और इसमें क्या-क्या चीज़ें रखी गई हैं। यहाँ पे मान लीजिए अगर आप एक बड़ा यूट्यूब channel है, जैसे कि टी सीरीज़ मान लीजिए, टी सीरीज़ एक बहुत बड़ा यूट्यूब channel है और पहले नंबर पर ये आता है पूरी दुनिया में यूट्यूब पर। तो यहाँ पे अगर आप टी सीरीज़ को फॉलो करते हो और यूट्यूब पर उसकी वीडियोस जो देखते हो उसे डाउनलोड करके अपने channel पर अपलोड कर देते हो, अपने channel का नाम भी टी सीरीज़ रख लेते हो, ठीक है, तो यहाँ पे आपके channel पे खतरा बना रहेगा। और अगर मान लीजिए कुछ लोग ज़्यादा अपना दिमाग लगाते हैं, अपना ज़्यादा दिमाग इस्तेमाल करने की वजह से वो थोड़ा सा चेंजेस कर देते हैं अपने channel के नाम में। जैसे कि टी सीरीज़ है तो टी सीरीज़ के आगे वो ओ लगा देंगे या फिर ज़ीरो लगा देंगे या कुछ ऐसे कैपिटल लेटर्स लगा देंगे। तो यहाँ पे उनको लगेगा कि अब मेरा channel का नाम थोड़ा सा अलग हो गया है और लोगों को भी लगेगा कि वही channel है, लेकिन जो यूट्यूब है उसकी नज़र में आपका channel थोड़ा अलग हो गया है नाम। तो यहाँ पे अगर आप अपना दिमाग लगाओगे ना, तो बता रहा हूँ यूट्यूब आपको फिर पकड़ लेगा और यहाँ पे फिर भी आपके channel पे खतरा बना रहेगा, क्योंकि यूट्यूब ने साफ तौर पे यहाँ पे बता दिया है कि किसी भी तरह का कोई कैपिटल का चेंजेस या फिर कोई नंबरिंग वाला चेंजेस अगर आप अपने youtube channel के नेम में कर रहे हो और आपका channel किसी फैन बेस पे बना हुआ है, यानी कि किसी की कॉपी करके बना हुआ है, उसका कॉन्टेंट आप अपलोड कर रहे हो अपने channel पे, तो आपके channel पे खतरा बना ही रहेगा। इससे आपके channel पे क्या ही फ़र्क पड़ने वाला, कुछ भी फ़र्क नहीं पड़ेगा। आपके channel को डिलीट होने से फिर कोई बचा नहीं सकता। यहाँ पे हो सकता है थोड़ा टाइम आपको लग जाए, लेकिन आपके channel पे खतरा बना ही रहेगा।
अब यहाँ पे सॉल्यूशन क्या है, मान लीजिए अगर आपने ऐसी गलती कर दी है या करते आ रहे हैं तो अब आप चाहते हो अपने channel को बचाना, तो क्या कर सकते हो। सबसे पहले तो ऐसी वीडियोस जो दूसरे की हैं उन सबको आपको डिलीट करना पड़ेगा अपने channel पे से। दूसरा ये है अपने channel का नाम आपको चेंज कर लेना है, कोई यूनिक सा नाम रखना है जो और किसी का नाम नहीं हो, बहुत ही सिंपल सा नाम हो ताकि हर किसी को याद हो जाए, ऐसा आपको अपने channel का नाम रखना है। और दूसरे के कंटेंट तो बिल्कुल भी भूल के अपलोड नहीं करना। यहाँ पे क्या होता है कि कुछ लोग जैसे कि रोस्टिंग वाली वीडियोस बनाते हैं, किसी को ट्रोल करते हैं, तो वैसी वीडियोस आप बना सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है, दूसरे के कंटेंट का थोड़ा बहुत यूज़ कर सकते हो जो कि फेयर यूज़ के तहत आता है, लेकिन पूरा का पूरा कंटेंट किसी का अपलोड करना अपने channel पर वो गलत है। अब यहाँ पे एक चीज़ और मैं आपको बता देना चाहता हूँ, मान लीजिए आपका एक यूट्यूब channel है, बहुत ज़्यादा पॉपुलर है, अपनी आप वीडियोस जो अपलोड करते हो वही वीडियोस अगर आप अपने दूसरे channel पर अपलोड करोगे तो क्या होगा, आप कर सकते हो अपने जो सेम वीडियोस है दूसरे channel पे अपलोड कर सकते हो, नाम भी चाहो तो वैसा रख सकते हो, लेकिन आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। लेकिन यहाँ पे जो दूसरे क्रिएटर्स होते हैं जिनका कोई हक नहीं होता वो ऐसा करते हैं, तो उनके लिए यहाँ पे खतरा बना हुआ। और जो कॉपीराइट ओनर होते हैं जिनका खुद का कंटेंट होता है वो मल्टीपल चैनल्स पे अपना सेम कंटेंट अपलोड कर सकते हैं, उनको कोई दिक्कत नहीं आएगी, उनका channel भी मोनेटाइज ईजिली हो जाएगा। अपने कंटेंट में जो यूट्यूब की कम्युनिटी गाइडलाइंस है उनका ध्यान आपको रखना होगा। तो दोस्तों यही एक छोटा सा अपडेट था, उम्मीद करता हूँ इस वीडियो में बताई गई जानकारी आपको अच्छी लगी होगी और आप ऐसी गलती नहीं करेंगे। जो लोग ये गलती करते आ रहे हैं उनको ये जवाब मिल गया होगा कि कैसे वो इस प्रॉब्लम को सॉर्ट आउट कर सकते हैं और कैसे सब कुछ ठीक कर सकते हैं और अपने channel को डिलीट होने से बचा सकते हैं। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और हमारी ऐसी वीडियोस देखने के लिए हमारे यूट्यूब channel को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस करना मत भूलिएगा। मिलते हैं हमारी नेक्स्ट वीडियो में।